दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बलेक लाइन और वाइट लाइन की कि आखिर इन दोनों में से सबसे ज़्यादा सक्तिसाली कौन है आज की इस वीडियो में हम इन दोनों से जुड़ी कापी सारी जानकारियां जानने वाले हैं तो चलिए बिना टाइम बर बात किये शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं वाइट लाइन की दोस्तो सपेद शीर सबसे सुन्दर जीओं में से एक है और ये आम तोर पर ज़्यादा तर चिडियागरों के अंदर ही देखने को मिलते हैं और चिडियागरों के अंदर भी इनकी संक्या ज़्यादा नहीं है बात जब इनके सपेद रंकी करते हैं कि आकिर इनका रंक सपेद क्यों होता है तो इसके पीछे का कारण होता है जीन मुटेसन क्योंकि जब इनकी बोडी के अंदर मेलेनीन की कम मात्रा होती है तो इनका रंग सपेद हो जाता है और मैं आपको बता दूँ मेलेनीन एक पिगमेंट होता है जो कि बोडी का रंग निर्दारण करता है और इनका पूरा सरील सपेद रंगका होता है यहान तक कि इनके बालों का अयाल भी पूरी तरह सपेद होता है खेर जो भी हो दिखने में वाइट लाइन कापी ज़्यादा सुन्दर होते हैं वेसे तो ये पूरी तरह नॉर्मल सेरी होता है खाली बोडी का कलर डिप्रेंस होने के कारण ये वाइट रंके हो जाते हैं अगर बात इनके साइज की करते हैं तो ये वजन के मामले में 220 से लेकर 240 किलोग्राम तक भारी होते हैं और 2.5 मिटर लंबे वा 1.2 मिटर उचे होते हैं और इसी कारण ये नॉर्मल लाइन के कमपेरिजन में इक्वली होते हैं तो चलिए अब बलेक लाइन के बारे में भी जान लेते हैं दोस्तों जब हमने बलेक लाइन के बारे में खोजविन सुरू की तो हमें इससे जुड़ी इंटरनेट पर काफी सारी तस्वीरे मिली लेकिन क्या असल में बलेक लाइन पाए जाते हैं इसकी पुष्ठी केवल फोटोस के जरिये नहीं की जा सकती थी इसलिए हमने और भी खोजविन की और हमें बलेक लाइन की एक वीडियो भी मिल गई जिससे हमें इस सवाल का जवाब तो मिल गया कि बलेक लाइन पाए जाते हैं लेकिन असल में ये पूरी तरह बलेक रंके नहीं होते हैं लेकिन ये काफियत तक काले रंके दिखाई पड़ते हैं और जब बात करें कि आखिर इनका रंग बलेक क्यों होता है तो इनके सरीर के अंदर मेलेनिन की कम मातरा होने के बजाए अधिकों ये लगती है जिससे कि ये काले रंके दिखाई पड़ते हैं जैसा कि ब्लेक पेंतर के केस में होता है लेकिन ब्लेक पेंतर का रंग इनसे कापी गहरा होता है दोस्तो ब्लेक लाइन को आज तक के सबसे दुरलब सेरों में सामिल किया गया है क्योंकि ब्लेक लाइन को देख पना किसे इतिफाक से कम नहीं होता है अगर हम ब्लेक लाइन को वाइट लाइन से कंपेर करते हैं तो इनका साइज भी वाइट लाइन के बराबरी होता है यहां तक कि इनका वजन भी वाइट लाइन के बराबरी होता है क्योंकि असल में वाइट लाइन और ब्लेक लाइन एक ही प्रजाती के शेयर होते हैं जिससे जायर सी बात है कि इनकी बोडी के अंदर जाजा कुछ डिफरेंस नहीं होगा इसलिए ताकत और कुखार होने के मामले में ब्लेक लाइन और वाइट लाइन एक ही समान होते हैं और ये दोनों एक दूसरे को बराबर की टकर देने में पूरी तरह सक्षम है वेसे आपको ब्लेक लाइन और वाइट लाइन के बारे में जानकर केसा लगा आप अपनी राय कमेंट बोक्स में जरूर बताना तो इसी के साथ आज के इस वीडियो को यहीं कतम करते हैं और अगले वीडियो में मिलेंगे एक नई टोपिक के साथ तब तक के लिए बाई